आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, welcome to Doubtnut. Here is our question which says that which of the following does not constitute an asset on the balance sheet of a company. तो हमारा सवाल ये है, इनमें से क्या एसेट में नहीं आता Balance Sheet के company के। तो हमारे ऑप्शंस क्या क्या दिए हुए हैं? Cash, amounts receivable, tools and equipment, capital stock. तो पहले हम ये जान लेते हैं Balance Sheet होता क्या है। तो Balance Sheet होता क्या है हमारा? Balance Sheet फाइनेंशियल स्टेटमेंट को कहते हैं company के, फाइनेंशियल स्टेटमेंट को कहते हैं company में, जिसमें वो अपने फाइनेंसेस रिलेटेड चीजों के बारे में company एक स्टेटमेंट देती है और उसमें बताती है कि company की चीजें कैसे चल रही हैं। तो इस फाइनेंशियल स्टेटमेंट में वो क्या-क्या बताती है company? Company अपनी company के एसेट्स के बारे में बताती है, लायबिलिटीज के बारे में बताती है। एसेट्स मतलब जो उनके बेनिफिशियल है, लायबिलिटीज जो उनके नुकसान में है चीजें, और company के स्टेक होल्डर्स के बारे में बताती है। ये बात आप ध्यान रखिएगा सब कि फाइनेंशियल स्टेटमेंट में क्या-क्या चीजें आती हैं। तो assets, liabilities and stake holders. अब हम अपने ऑप्शंस देख लेते हैं। कैश तो नॉर्मल लिक्विडिटी टर्म है जिसमें वो नॉर्मल कैश की बात हो रही है। अमाउंट रिसीवेबल जो है हमारा company का एक इंपॉर्टेंट एसेट होता है, जो होता तो कैश की तरह है बट कैश नहीं होता, एक, एक एसेट है पर जो कैश नहीं होता, अमाउंट रिसीव करी जाती है बहुत सारे अलग-अलग चीजों के फॉर्म में। वो कैश में भी रिसीव करी जाती है और प्रोडक्ट फॉर्म में भी जो company का वो होता है उसमें भी रिसीव करी जाती है। तो अमाउंट रिसीवेबल जिससे अमाउंट पैदा हो, ठीक है। टूल्स एंड इक्विपमेंट, हमारे टूल्स company के टूल्स और इक्विपमेंट की बात हो रही है। चौथा जो है हमारा कैपिटल स्टॉक। कैपिटल स्टॉक उसको कहते हैं जो company शेयर्स, जो शेयर्स company ऑथराइज होती है इशू करने के लिए किसी को भी, तो उस चीज को हम कहते हैं authorise to issue capital stock. तो इनमें से क्या है जो Balance Sheet में नहीं होता, एसेट नहीं होता, वो है हमारा कैपिटल स्टॉक। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? Option D, capital stock. Hope you understand this solution. Thanks for watching the video.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।